हेलो फ्रेंड्स, देखिए कितनी कुरकुरी और करारी बनी है हमारी ये नाश्ता। आप बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं, शाम के नाश्ते में भी कर सकते हैं। बहुत टेस्टी लगती है और हेल्दी भी है क्योंकि मैंने इसे ब्राउन ब्रेड से बनाया है। तो चलिए बनाते हैं इसे। इसके लिए मैंने आठ आलू लिए हैं मीडियम साइज़ के और इसे अच्छे से धोकर उबलने के लिए मैंने रख दिया है। जब उबल गए तो छील कर मैंने इसे मैश कर लिया है। अब इसके मसाले बनाते हैं। चार हरी मिर्ची, लहसुन और अदरक को कूच लेंगे और प्याज को बारीक काट लेंगे। इधर एक पैन गरम करेंगे, उसमें तेल, जीरा, लाल मिर्ची का छौंकन देकर कटा हुआ प्याज डालकर थोड़ा सा भून लेंगे। हल्का सा भून लें। उसके बाद अदरक, लहसुन, मिर्ची का दरदरा पेस्ट डालेंगे और उसे भी थोड़ा भून लेंगे। अब डालेंगे सूखे मसाले, Jeera powder, Haldi powder और Dhaniya powder, Chat masala डालकर इसे अच्छे से भून लें। जब ये भून जाए तो मैश किया हुआ आलू इसमें डाल देंगे और उसमें नमक भी डाल देंगे और अच्छे से भून लेंगे चार पाँच मिनट के लिए। ऊपर से गरम मसाला और धनिया पत्ता डालकर इसे उतार लेंगे और किसी बर्तन में निकाल लेंगे इसे ठंडे होने के लिए। जब तक ये ठंडा होता है तब तक हम ब्रेड के किनारों को काट लेते हैं। जो ब्राउन है उसको काट लेंगे और इसे आप फेंके नहीं, इसे भी यूज़ कर सकते हैं आप ब्रेड क्रम्ब बनाकर। और आलू को इस तरह से लोई बना लें। अब मैंने ब्रेड को दूध और पानी का ये लिया है और उसमें डिप करके इस तरह से लोई बना लें। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक और सब्सक्राइब करें। तेल गरम हो गए हैं, अब इसमें मीडियम आंच पे ही तेल गरम करके डालें और फ्राई कर लें धीरे धीरे। देखिए इस तरह से ब्राउन फ्राई हो जाए, उसके बाद उतार लें। मैंने कुछ लंबे शेप के भी बनाए हैं, अब उसे भी फ्राई कर लें। देखिए ब्राउन हो गया, इसे भी निकाल लेंगे। देखिए सारा नाश्ता हमारा अच्छे से फ्राई होके निकल गया है और कितनी कुरकुरी भी बनी है और बहुत टेस्टी लगती है खाने में। शाम के नाश्ते में और सुबह लंच में आप बच्चों को भी दे सकते हैं, बड़ों को भी दे सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक और सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें। Thank you.